आज मैं आपको मेरे फेवरेट baby carrier के बारे में बताने वाली हूँ। दोस्तों, मैं बहुत दिनों से एक baby carrier खरीदना चाहती थी, जिसमें मैं अपने Baby को ऐसी जगह ले जा पाऊँ जहाँ स्ट्रॉलर ले जाना बहुत मुश्किल होता है। जैसे कि हम कभी भीड़ भाड़ वाली जगह पे जाते हैं या किसी टूरिस्ट प्लेस पे जाते हैं या फिर अगर हम ट्रेन में ट्रैवल कर रहे हों तो वहाँ पे स्ट्रॉलर चलाना बहुत ही मुश्किल होता है। अगर आपके पास एक छोटा Baby है तो आप भी एक baby carrier लेने की सोच सकते हैं। baby carrier में हमारा Baby काफ़ी सेफ और कंफर्टेबल होता है और क्योंकि वो अपने पेरेंट्स के पास होता है, इसलिए काफ़ी खुश भी रहता है। baby carrier यूज़ करने की वजह से हमारे हाथ भी फ्री हो जाते हैं, जो कि एक बहुत अच्छी बात है। मार्केट में बहुत तरह के baby carrier आते हैं, आप इनमें से कोई भी baby carrier ले सकते हैं। बस आपको एक बात का ध्यान रखना है कि baby carrier में आपके Baby के लेग का शेप इंग्लिश अल्फ़ाबेट के M-Shape में होना चाहिए और ना कि उल्टा वी. ये बच्चे की फिजिकल डेवलपमेंट के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। तो आप जब भी baby carrier ले, आपको इस बात का हमेशा ध्यान रखना है। baby carrier दो टाइप के आते हैं, एक वो जिनमें हिप सीट होती है और दूसरे वो जिनमें हिप सीट नहीं होती है। सबसे पहले हम उन baby carrier की बात करेंगे जिनमें हिप सीट नहीं होती है। इस टाइप के baby carrier जनरली सस्ते होते हैं, लेकिन इन बेबी कैरियर्स में Baby का वेट हमारी शोल्डर और बैक पे आता है, जिससे हमें लंबे समय तक Baby को कैरी करने में काफ़ी मुश्किल होती है और हम जल्दी थक भी जाते हैं। मुझे ऐसा लगता है कि इस टाइप के baby carrier में हमारा Baby भी बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं होता और थोड़ी देर चलने के बाद बच्चे की लेग के M-Shape को मेंटेन करना भी बहुत मुश्किल हो जाता है। हिप सीट वाले baby carrier में हमारे Baby के बैठने के लिए एक सीट होती है, जिसे हम एक बेल्ट की तरह पहन सकते हैं। इसमें हमारा Baby कंफर्टेबली बैठ सकता है और Baby का जो वेट है वो हमारे लेग्स पे आता है और ना कि हमारी शोल्डर और बैक पे आता है, जिससे हम भी लंबे समय तक Baby को इसमें इजीली कैरी कर पाते हैं। इस टाइप के baby carrier में Baby के लेग का M-Shape भी बहुत इजीली मेंटेन हो जाता है। और हाँ, अगर आपका Baby इजीली बैठ सकता है तो आप इस baby carrier में ऊपर वाले पार्ट को हटा भी सकते हैं और सिर्फ हिप सीट को यूज कर सकते हैं। मैं अभी कुछ दिन पहले जयपुर घूमने गई थी, तो वहाँ पे मैंने अपने Baby को इसी तरह से कैरी किया था और वहाँ की छोटी पतली गलियाँ या हवा महल के स्टेयर्स पे चढ़ते समय मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई थी। हिप सीट वाले baby carrier थोड़े महंगे आते हैं, बट मैं आपको रिकमेंड करूंगी कि आप हिप सीट वाला ही baby carrier लें। इसमें आपका Baby बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल होता है और साथ में आपको भी बहुत कंफर्ट मिलता है। आखिरकार हम baby carrier इसीलिए तो ले रहे हैं। मैंने ऑनलाइन काफ़ी प्रोडक्ट्स ट्राई किए, कुछ को ऑर्डर भी किया और फिर रिटर्न कर दिया, क्योंकि वो मुझे ज़्यादा अच्छे नहीं लगे। फिर फाइनली मेरी search R for rabbit Upsy Daisy baby carrier पे जाकर ख़त्म हुई। इस प्रोडक्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इस baby carrier में दो सेक्शन हैं। पहली है हिप सीट बेल्ट। ये काफ़ी लाइट वेट है। इसको अगर खोल के देखें तो इसमें ये सीट है जो कि बहुत ही हल्की है पर स्ट्रांग है। इस सीट को आप बाहर निकालकर बेल्ट को धो भी सकते हैं। इस बेल्ट को आपको किसी और बेल्ट की तरह ही पहन लेना है। फिर अगर आप चाहें तो अपने बेबी को इस पर ऐसे ही बिठा सकते हैं। बेबी को बिना ऊपर के सेक्शन के सीट पे बिठाने के कई फायदे हैं, जैसे इसमें हमारे बेबी को गर्मी नहीं लगती। ऐसे में बेबी को नीचे उतारना और वापस लेना भी काफ़ी इजी होता है। बेबी को इस तरह बिठाने का नेगेटिव ये है कि इसमें आपको हमेशा एक हाथ से बेबी को पकड़ के रखना है ताकि हमारा बेबी कहीं फिसले नहीं। अगर आपका बेबी छोटा है और अभी खुद से बैठ नहीं सकता तो आपको हमेशा ऊपर वाले सेक्शन के साथ ही बेबी को कैरी करना है। इसके लिए आपको baby carrier के ऊपर वाले पार्ट को अपनी आर्म्स पर पहन लेना है, फिर अपने बेबी को इसमें डाल देना है। इसमें बेबी को आप मल्टीपल पोजीशंस पे कैरी कर सकते हैं, जैसे कि फ्रंट फेसिंग, रियर फेसिंग। आप बेबी को अपने बैक पे भी कैरी कर सकते हैं, या फिर अगर आप चाहें तो बिना हिप सीट के भी इसमें बेबी को कैरी कर सकते हैं। हिप सीट वाले baby carrier आपको ऑलमोस्ट सभी मेजर ब्रांड्स में मिल जाएंगे, जैसे कि R for Rabbit, Love Lap, Star and Daisy, Meditive Baby या फिर फर्स्ट स्टेप। दोस्तों, मैंने इस वीडियो में baby carrier से रिलेटेड सारी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन देने की कोशिश करी है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको भी ऐसा इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेटिव कंटेंट मिलता रहे। अगर आपके मन में कोई भी सवाल है तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं आपके सारे कमेंट्स का रिप्लाई करती हूँ। इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you so much for watching. Bye bye.